वक्त के थपेड़ों को झेलना सीखो, तेज आंधियों में चट्टानें नहीं उड़ा करती। ये करेक्टर अपने आप में कुछ बता रहा है कि चट्टान कितनी महत्वपूर्ण है और हमारे जीवन में कितना उनका प्रभाव देखा जाता है। इसीलिए बच्चों आप लोग एक खास बात देखोगे, आपके पेपर में क्वेश्चन प्रायः पूछा जाता है। Many time many question asked in your paper, either in prelims और मेंस, है ना। कई बार ये प्रश्न पूछे गए हैं। भूगोल को बहुत बेहतर रूप में समझना चाहते हो तो जरा इस टॉपिक पर आप लोग ध्यान दीजिए भाई, क्योंकि संसाधनों का Distribution कैसे है यह जानना बहुत जरूरी है बच्चों। यदि संसाधनों का Distribution जानना चाहते हैं तो विशेष रूप से चट्टानों का कंसेप्ट समझना बहुत जरूरी है। और आप अपने पेपर में देखोगे बहुत सारे प्रश्न चट्टानों से प्रायः पूछे जाते रहे हैं, है ना। ये बड़ी खास बात आप अपने पेपर में देखिए। Many time many question has been asked related to your topic, that topic is rocks, चट्टान। इस पॉइंट ऑफ व्यू से चट्टान को हमें जानना जरूरी हो जाता है। और जैसा मैंने कहा, it's a basic part, तो जरा दिल लगा के बैठिए। आगे के समय में मैं कई सारे टॉपिक डिस्कस करूंगा, विशेष रूप से चट्टानें क्या होती हैं, चट्टानों का प्रकार क्या है, इनका निर्माण कैसे होता है, इनका वर्गीकरण क्या है, यानी कितने प्रकार की है, वर्गीकरण का आधार क्या है, इन सब पर मैं चर्चा करूंगा। और प्रत्येक वर्गीकरण में जो चट्टान देखी जाती है उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उनकी विशेषताएं क्या हैं, उनका वितरण क्या है, उनका Distribution क्या है, इन सब पर हम लोग विशेष रूप से अगली इन क्लास में चर्चा करेंगे। ये बड़ी खास बात है और डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल साबित होगी, ये मेरा विश्वास है। तो दिल थाम के बैठिए अगले 30-40 मिनट तक, और डेफिनेटली इससे आपको एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। और टॉपिक समझ में आए तो लाइक जरूर करिएगा और जरूर कमेंट्स करिए ताकि इसको और भी बेहतर बनाया जाए, ठीक है। और शेयर भी करिएगा। तो इसी के साथ आइए हम लोग शुरू करते चट्टानें। <clears throat> बच्चों जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैंने एक शायरी जो बोली थी कि तेज हवाओं में चट्टानें उड़ा नहीं करती हैं, पर मैं कहूंगा चट्टानें उड़ भी जाती हैं भाई।
चट्टानें उड़ भी जाती हैं। अब आप कहेंगे अरे सर शायरी में और बातें और यहाँ पर कुछ और बातें, तो शायरी की कुछ बातें बेटा वीर रस से भरी हुई हैं और यहाँ पर कुछ बातें भूगोल रस से भरी हुई हैं, तो दोनों में अंतर हो जाता है। यहाँ पे भौगोलिक संदर्भ में यदि चट्टानों को परिभाषित करें, यानी कि सबसे पहले यदि हम जाएं कि चट्टान की परिभाषा क्या है, तो इस संदर्भ में यदि दे-, देखें डेफिनेशन, तो डेफिनेशन में आप कह सकते हैं कि all those thing which found over earth crust, either they are like soft as a powder और हार्ड लाइक एज ए या हार्ड लाइक ए ग्रेनाइट। यानी कि all these things which found over earth crust they are rocks. पृथ्वी के क्रस्ट पर पाई जाने वाली वे सभी चीजें जो हो सकता है पाउडर जैसी एकदम मुलायम हो, पाउडर जैसे आप लोग टेलकम पाउडर यूज करते हो, टेलकम पाउडर जैसी मुलायम भी हो सकती हैं, तो वहीं पर आप देखोगे हो सकता है ये हार्ड भी हो, हार्ड उसी तरह से जैसे ग्रेनाइट, ग्रेनाइट जैसी हार्ड चीज भी चट्टान है, तो वो भाई तेज आंधियों में नहीं उड़ा करती है, परंतु जो पाउडर जैसी मुलायम होगी तो वो पक्का तेज आंधियों में उड़ जाती है। तो यही शायर ने चट्टान में ग्रेनाइट का, ग्रेनाइट की मीनिंग यूज की है, इसलिए कहता है कि तेज हवाओं में चट्टानें नहीं उड़ा करती। आपको कुछ उसी तरह कठोर भी बनना है, आपको वक्त के साथ कुछ कठोर भी बनना है कि लाख समस्या आए, सफलता हमें पानी ही पानी है, कैसे भी उस सफलता को मूर्त रूप देना ही देना है। तो बच्चों समझ में आ गया कि पृथ्वी के क्रस्ट का ऊपरी भाग, पृथ्वी के क्रस्ट का भाग जो ग्रेनाइट जैसा कठोर या फिर मिट्टी या पाउडर, टेलकम पाउडर जैसे मुलायम होती है, वे सभी चट्टानें कहलाती हैं। यानी कि करेक्टर आपके सामने ये आया कि चट्टानें मुलायम भी होती हैं, चट्टानें कठोर भी होती हैं, परंतु देखा ये जाता है कि अधिकांश लोग ये समझते हैं कि चट्टानें तो ज्यादातर कठोर होती हैं। यही कंसेप्ट थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, यही गड़बड़ होता है बच्चों के साथ, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि आपकी गलती भी नहीं है। आप जब बार-बार इस तरह की शायरी सुनोगे तो कई बार प्रॉब्लम आती है ना।
हाय, जैसे एक शायरी और भी है, हाय ये खामोशी, हाय मेरी खामोशी कुछ कहना चाहती है, चट्टान सी कठोर होके भी पिघल जाना चाहती है। अब देखो भाई, यहाँ तो कुछ अलग बात हो गई। हाय मेरी ये खामोशी, ये मेरी खामोशी कुछ तो कहना चाहती है, चट्टान जैसी होकर भी आज पिघल जाना चाहती है। यानी कि सॉफ्ट भी हो जाती होंगी। यस, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, ये सब करेक्टर चट्टानों के करेक्टर हैं। मानव ने इन सभी करेक्टर्स को देखा और अपने जीवन में, अपनी अभिव्यक्ति में इन सब का यूज किया। खैर, ये तो शेरो शायरी की बातें हैं, परंतु हम लोग थोड़ा भूगोल की यदि बात करें तो एक बात समझ में आ गई कि क्रस्ट पर ही चट्टानें विशेष रूप से पाई जाती हैं। ये तो बात पक्की हो गई। अब जरा इसमें खास बात ये देखते हैं, चट्टान तो फिर ये तो है, तो सर आप पूछ सकते हैं कि सर ये बनती कैसे है, इसका कंपोजिशन वगैरह क्या होता है। तो बच्चों, चट्टान बनती है खनिजों से, इसीलिए एक दूसरी परिभाषा भी है कि खनिजों के मिश्रण को चट्टान कहते हैं। खनिजों के मिश्रण को चट्टान कहा जाता है। एक ये भी परिभाषा हो सकती। तो अब आप कहेंगे सर खनिज क्या है? तो खनिज तत्वों का मिश्रण है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपकी पृथ्वी पर इस समय तक लगभग 120 तत्वों की खोज की जा चुकी चुकी है। इन 120 तत्वों में जब हम देखते हैं तो क्या सबकी उपस्थिति समान रूप से पाई जाती? नहीं। इन 120 तत्वों में सबकी उपस्थिति अलग अलग, कोई बहुत ज्यादा अबंडेंटली अवेलेबल है तो कोई पता चला बहुत थोड़ा अवेलेबल है, बहुत माइन्यूट क्वांटिटी में। तो जब हम देखते हैं जैसे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एक ऐसा तत्व है कि जो सबसे ज्यादा पृथ्वी के क्रस्ट में पाया जाता है, 47%। जब ऑक्सीजन की बात होती है यानी कि किन तत्वों किन तत्वों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, तो उसमें जब बात करते हैं oxygen, oxygen oxygen near about 47%, तो वहीं पर जब बात होती है सिलिका तो ये नियर अबाउट 27%। वहीं पर देखते हैं एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ये नियर अबाउट 8%, तो वहीं पर देखते हैं आयरन और फेरस, तो ये देखते हैं लगभग 5%। इनको आप लोग याद रखना, कई बार क्रम में पूछा जाता है आईएएस में, तो क्रम इन चारों का फर्स्ट फोर का लिखवा दिया, यानी कि क्रस्ट में सबसे ज्यादा किसका रोल है, किसकी उपस्थिति है, ऑक्सीजन की, कितना, near about 47%, then after silica, then after aluminium and then after iron. उसके बाद यदि देखा जाए तो थोड़ी मात्रा में आप कह सकते हैं विशेष रूप से कैल्शियम, कैल्शियम के साथ पोटेशियम, पोटेशियम, फिर वहीं पर देखते हैं सोडियम, फिर वहीं आप मैग्नीशियम, यानी कि कह सकते हैं ये जो आठ बहादुर हैं, यही आठ बहादुर पृथ्वी के क्रस्ट में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के खनिज जो संख्या की दृष्टि से नियर अबाउट 2000 प्रकार के हैं। पता आप लोगों को, ये जो 120 एलिमेंट्स हैं ये डिफरेंट रेशियो में मिलते हैं। तो जब डिफरेंस रेशियो में, डिफरेंट रेशियो में मिलते हैं तो बनते हैं खनिज। और ये जो खनिज हैं कितनी संख्या में है बच्चों? नियर अबाउट 2000 टाइप ऑफ। इसी में आप लोगों ने जरूर नाम सुना होगा। इसमें भी जब 2000 की बात करते हैं तो उसी में भी 6-7 ही महत्वपूर्ण हैं, जैसे फेल्सपार, क्वार्ट्जाइट, पायरोक्सिन, सुना होगा आप लोगों ने, फेल्सपार, पायरोक्सिन, है ना, ओलिविन, कुछ ये ऐसे महत्वपूर्ण हैं जो ज्यादा मात्रा में पृथ्वी पर पाए जाते हैं। ठीक है, क्वार्ट्जाइट, ये सभी अधिक से अधिक मात्रा में पृथ्वी के क्रस्ट पर पाए जाते हैं। और यही सब जब अलग-अलग अनुपात में मिलते हैं तो एकदम कठोर या एकदम मुलायम या मीडियम जैसा भी हो सकता है, विभिन्न प्रकार की चट्टानें बनती हैं। समझ में आ रही बात बच्चों आप, आप लोगों को कि तत्व मिलके बनाते हैं खनिज और खनिज मिलके बनाते हैं चट्टानें। तत्व कितने अब तक ढूंढे जा चुके हैं? लगभग 120। हम लोगों के समय हम लोग जब पढ़ा करते थे ना तो 106-7 हुआ करते थे। 1991 की मैं बात करूं, हाई स्कूल में मेंडलीफ सारणी आप लोगों ने पढ़ी होगी। बट जब रिसेंट बात करते हैं तो लगभग 120, 21, अभी 18 थे, अभी 3 और भी ढूंढे गए हैं। तो कुल मिला के कह सकते हो लगभग 120 तत्वों की खोज की जा चुकी है और ये विभिन्न अनुपात में मिलकर खनिज बनाते हैं और खनिज विभिन्न अनुपात में मिलकर विभिन्न प्रकार की चट्टानों को बनाते हैं। Are you getting this point? तो इस तरह से इन बातों को आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये जो खनिज मिलते हैं, इन्हीं खनिजों में विशेष रूप से अनेक प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, उसी में आप लोगों ने क्वार्टजाइट, फेल्सपार, है ना, इस तरह के कई नाम आप, ओलिविन या पायरोक्सिन, कई तरह के नाम आप लोगों ने सुने होंगे। ठीक है, तो इस तरह से इन सभी बातों को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये तो हुई बच्चों आपकी कुछ चट्टानों की बातें और चट्टानों के प्रमुख संघटक। अब जरा आगे बढ़ते हैं, जो आपके पेपर के लिए, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और आगे मेंस में भी भविष्य में कभी पूछा जा सकता है। यदि इस दृष्टि से देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि ये जो चट्टाने हैं ये कितने प्रकार की हैं, यानी कि यदि हम चट्टानों के प्रकार की बात करें, चट्टानों के प्रकार, तो कई बार कई तरह से क्लासिफिकेशन होता है। टेक्सचर के आधार पर, यानी कि उसमें जो कण मिलते हैं, फिर कई बार बहुत सारे कलर के आधार पर, तो बहुत सारे उत्पत्ति के आधार पर बहुत से विद्वान क्लासिफिकेशन करते हैं। बट मोस्ट ऑफ स्कॉलर्स मानते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर क्लासिफिकेशन सबसे साइंटिफिक है, ज़्यादा कवरिंग है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा करेक्टर को कवर करता है। इसीलिए उत्पत्ति के आधार पर जब वर्णन हम लोग करते हैं तो आप देखोगे तीन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। बचपन से आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, एनसीईआरटी में हो सकता है आप लोगों ने पढ़ा हो। नंबर एक कौन सी है? aagney चट्टाने, इग्नियस रॉक्स। दूसरी कौन सी है? अवसादी चट्टाने, सेडिमेंट्री रॉक्स। और फिर देखते हैं एक और आती है रूपांतरित चट्टाने या कायांतरित चट्टाने, that simply known as metamorphic rocks. तो बच्चों समझ में आ गया। On the basis of origin this rock system may be divided in three part. The first is igneous, the second is sedimentary and third is metamorphic. ठीक है, इन सभी तीनों को आप ध्यान रखिएगा। अब जरा वन बाय वन इनके करेक्टर को देखते हैं कि क्या इनके करेक्टर हैं।
सबसे पहले हम लोग आते हैं इग्नियस रॉक्स पर। जब इग्नियस रॉक्स की बात होती है बच्चों तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात दिखाई देती है, इसके नाम में ही सारा करेक्टर छुपा हुआ है। All the character are hidden in their names. If you are going to understand its name, definitely you can explain all the character related to this rocks. Igni, just think Igni, Igni means fire. Hindi में भी देखते हो आग्नेय, आग्नेय, आग, आग से बनी हुई, आग से उत्पन्न, यानी कि ये कह सकते हो आग्नेय चट्टाने वे चट्टाने होती हैं जो आग की वजह से बनी हुई होती हैं। It means the main character or main factor which are responsible for the origin of igneous rock, that is fire or high temperature. Yes, are you getting correct? तो सिंपल ऐसी करेक्टर किसमें देखा जाता है? मैग्मा में। यानी कि आप कह सकते हो कि मैग्मा ज्वालामुखी के दौरान जो मैग्मा निकलता है, जब वह ठंडा होता है, संघनित होता है, तो इस तरह से इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है। यानी कि मैग्मा के ठंडा होने से, मैग्ना, मैग्मा के संघनीभूत होने से आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। ये सिंपल वे में कह सकते हैं। और ये जो चट्टाने हैं, इनकी खास बात जब हम देखते हैं तो ये भारी होती हैं। क्यों भाई? क्योंकि इनका उच्च घनत्व होता है, हाई डेंसिटी होती है, they are heavier, high density, ये दोनों करेक्टर विशेष रूप से इसमें देखे जाते हैं। कॉम्पैक्ट होती हैं, बहुत ही, चूंकि संघनीभूत होती है ना ये भाई, जैसे सोचो मैग्मा निकलता है, मैग्मा जब बाहर निकलेगा तो धीरे धीरे ठंडा होगा, तो जब हाई टेम्परेचर है तो ऐसे में इसके कणों के बीच गैसों की उपस्थिति नहीं होगी, तो जो कण होंगे, मॉलिक्यूल अरेंजमेंट जब आप देखोगे तो बहुत ही कॉम्पैक्ट होगा, एकदम बंधे हुए होंगे। तो जब मॉलिक्यूल्स आपस में बहुत नज़दीक नज़दीक बंधे हुए होती हैं तो ऐसे में किसी भी चीज़ का घनत्व बढ़ जाता है, हाई डेंसिटी हो जाती है और फिर ऐसी चीज़ भारी भी हो जाती है। ये दोनों करेक्टर इसमें विशेष रूप से देखे जाते हैं। ये खास बात आप लोग ध्यान रखना, first and the most important thing. दूसरी बात, these rocks are also known as primary rocks या फिर ओरिजिनल रॉक्स।
या फिर कह सकते हो बेसिक रॉक, या फिर एक और वर्ड यूज होता है मदर रॉक। इस चट्टान को प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं। क्यों कहते हैं भाई? सबसे पहले बनी, जरा सोचिए, शुरुआती दौर में जब पृथ्वी उत्पन्न हुई, आज से 460 करोड़ साल, साल से लेके सात चार सौ अस्सी करोड़ साल के बीच माना जाता है पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। In the initial phase earth was sphere of fire. Earth has very very high temperature, hundreds of degree temperature था, तो एकदम पिघली हुई अवस्था में थी। वही जब ठंडी हुई तो उसी के ठं-, ठंडा होने से, उसी के संघनीभूत होने से, कॉम्पैक्ट होने से इस प्रकार की चट्टानों की उत्पत्ति हुई। भाई कोई हाई टेम्परेचर पे चीज है तो वही मैग्मा होती है ना, टेम्परेचर लगभग एक हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ डिग्री टेम्परेचर पे कोई भी चीज पिघली हुई अवस्था में होगी। वही जब बाद में पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी हुई तो कॉम्पैक्ट होने से इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण हुआ, इसीलिए इसे प्राथमिक चट्टान कहा जाता है, primary rock. Second, it also known as original rocks. बाकी सभी चट्टानें किससे बनी हैं? इसी चट्टान से बनी हुई, चाहे सेडिमेंट्री हो चाहे मेटामॉर्फिक हो, all remain rocks are made only by these rocks. इसलिए इसे ओरिजिनल रॉक्स या मदर रॉक भी कहा जाता है। मदर से ही सारे बच्चे बनते हैं, बच्चों से मदर नहीं बनती है, ध्यान रखना आप लोग। बच्चों की उत्पत्ति मदर से होती है, यानी कि मेटामॉर्फिक या फिर सेडिमेंट्री, ये जो दोनों रॉक हैं ये किससे बनी है? इसी से बनी, क्योंकि इस चट्टान का अपक्षय एवं अपरदन हुआ है। तो इस तरह से इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। This is a very important topic, clear. Then फिर आप देखते हैं बेसिक। बेसिक का मतलब है आधारभूत, यानी कि इन अगेन इन सब बनने के लिए यह जिम्मेदार है। तो ये चारों शब्द सिनोनिम्स के रूप में यूज होते हैं। कई बार अलग-अलग बुक में ये भी वर्ड लिख दिए जाते हैं, तो बच्चा कई बार समझ नहीं पाता कि white known as a mother rock, मातृ चट्टान क्यों कहते हैं, या मौलिक चट्टान क्यों कहते हैं, या प्राथमिक चट्टान क्यों कहते हैं, या आधारभूत चट्टान क्यों कहते हैं। तो अब आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी, क्लियर। चलिए इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो एक खास बात और दिखाई देगी कि इस चट्टानों में कुछ और भी करेक्टर हैं जो बड़े ही महत्वपूर्ण देखे जाते हैं। उन करेक्टर में जैसे देखते हो आप लोग, ये जनरली अपक्षय से मुक्त होती हैं। सामान्यतः क्या कहोगे? सामान्यतः ये अपक्षय से मुक्त होती हैं, यानी कि इस प्रकार की चट्टानों का आसानी से अपक्षय अपरदन नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि जल के प्रति अप्रवेश्य होती है। जल के प्रति अप्रवेश्य, याद रहेगा बच्चों, ये जल के प्रति सामान्यतः अप्रवेश्य होती हैं, इसीलिए इनमें अपक्षय एवं अपरदन की क्रिया सामान्यतः नहीं हो पाती। तो सामान्यतः आप कह सकते हैं कि ये जल के प्रति अप्रवेश्य होती हैं, और जब भी जल के प्रति अप्रवेश्य होंगी तो ऑब्वियस सी बात है कि इनमें प्राय अपक्षय की क्रिया बहुत कम होगी। ये बड़ी खास बात है बच्चों, क्योंकि जहां पर जल होगा रासायनिक क्रिया वहीं पर होगी और तभी चट्टानों के टूटने फूटने की संभावना बनती है। ये अपक्षय क्या है, इस पर मैं डिटेल चर्चा करूंगा अगले कंसेप्ट में। यहां पर सिंपल भाषा में यदि अपक्षय को समझना चाहते हैं तो कह सकते हैं चट्टानों का अपने स्थान पर टूट फूट के बिखर जाना, है ना। तो यहां पर यदि बात करें तो जल के प्रति जब अप्रवेश्य है तो यह क्रिया सामान्यतः देखी जाती है कि बहुत कम होती है। इसलिए बहुत से विद्वान मानते हैं कि यह मुक्त होती हैं। हालांकि ऐसा कहना थोड़ा सा एग्जेजरेशन हो सकता है, परंतु यह कह सकते हो कि बहुत बहुत मंद, जैसे ग्रेनाइट देखो, ग्रेनाइट बहुत हार्ड होता है, बहुत हार्ड, सैकड़ों सैकड़ों सालों तक चलता है। इसीलिए आप देखोगे पुरानी बिल्डिंग जो होंगी हजारों सैकड़ों सालों तक, दो दो हजार साल पुरानी आपको बहुत सारी बिल्डिंग्स मिलेंगी। क्यों? उसमें ग्रेनाइट यूज हुआ, हार्ड रॉक यूज हुई है। तो यहां पर यह भी करेक्टर इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इनमें एक बड़ी खास बात यह भी बच्चों कि इनमें जीवाश्म नहीं पाया जाता है, जीवाश्म रहित होती है।
सामान्यतः ये जीवाश्म रहित होती है। समझ में आ रही बात? ये बड़ी खास बात है इसकी। जरा सोचिए, अब आपसे पूछा जाए या आप कहेंगे कि सर जीवाश्म रहित क्यों होती है, तो सिंपल सी बात है कि जब ये चट्टानें बनी उस समय पृथ्वी पर जीवन ही नहीं था। आज से सोचिए 460 करोड़ साल पहले जब पृथ्वी उत्पन्न हुई होगी तो उस समय जीवन था ही नहीं, जीवन नहीं होगा तो सिंपल सी बात है कि वहाँ पर जीवाश्म भी नहीं होगा। फिर दूसरी बात, यह भी माना जाता है चूंकि चट्टानें बहुत ही हाई टेम्परेचर पर बनती हैं, यानी कि मैग्मा जो निकलता है जो 1000 से लेके 1200, 1400, 1600 डिग्री सेल्सियस तक होता है, उतने हाई टेम्परेचर पर यदि कोई भी जीव पड़ जाए तो सेकंड सेकंड में, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में खत्म हो जाएगा। तो ऐसे में किसी भी तरह के जीवाश्म की संभावना है ही नहीं। समझ रहे? ये बात, तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी जरूरी है। क्या भाई? पहली, ये चट्टानें मैग्मा के ठंडा होने से, संघनित होने से बनती हैं। These rocks are formed due to solidification and condensation of magma. The first thing. Second कह सकते हो, ये जल के प्रति अप्रवेश्य होती, नॉन परमिएबल होती हैं, पानी इसमें प्रवेश नहीं कर पाता है, कर पाता आसानी से। फिर तीसरा, जीवाश्म रहित होती हैं। Fossils are not found in these kind of rocks. और process of weathering and erosion happen very very slowly, लगभग नेग्लिजेबल। इसमें अपक्षय की क्रिया लगभग नहीं होती है या फिर बहुत ही मंद होती है, क्योंकि पानी आसानी से प्रवेश नहीं कर पाता, जिससे रासायनिक क्रियाएं सामान्यतः नहीं हो पाती हैं। तो ये तीन चार करेक्टर यदि आप समझते हैं तो आगे कहीं पर भी पहचान सकते हैं। इन चट्टानों की एक बड़ी खास बात यह देखी जाती है कि ये पृथ्वी के क्रस्ट का अधिकांश भाग यही बनाती है। पृथ्वी के क्रस्ट का अधिकांश भाग इन्हीं चट्टानों से बना हुआ है। परंतु दो तरह से आपको इसको देखना होगा। यदि हम हॉरिजॉन्टली देखें और दूसरा एक वर्टिकली देखें, दो तरह से यदि हम देखें इसको, तो आप कह सकते हैं कि इनमें डिफरेंसेस देखे जा सकते हैं।
ये देखिए भाई, यदि हम हॉरिजॉन्टली बात करें यानी कि क्षैतिज रूप से देखें पृथ्वी के ऊपर पूरी तरह जो पृथ्वी का टोटल एरिया है, जानते ही होंगे आप लोग, total area of earth surface is near about 510 million square kilometre. पृथ्वी का जो कुल क्षेत्रफल है 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर और 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर के कह सकते हैं अधिकांश भागों में aagney चट्टाने या अवसादी चट्टाने, इन दोनों की उपस्थिति पाई जाती है। परंतु aagney चट्टानों की क्या उपस्थिति पाई जाती है, तो aagney चट्टानों की उपस्थिति देखें तो ऐसे में केवल 25% पाई जाती है और बाकी फिर क्या पाई जाती है ये देखने वाली बात है। तो बाकी देखेंगे आप, ये देखिए बच्चों, यदि बाकी देखी जाए तो ये कह सकती हैं क्या है, अवसादी। कितनी, नियर अबाउट 75% पार्ट पर। अर्थ क्रस्ट के नियर अबाउट 75% पार्ट पर sedimentary rocks are extended and just 25% area covered by igneous rocks. But आप आगे देखेंगे, यदि इसको हम लोग दूसरी तरह से देखें, ऐसे देखें तो हम कह सकते हैं in a very simple manner, तो ये क्या है भाई, अवसादी कितनी, just 5%, you can imagine. And remain जो बाकी हैं, आप बाकी देखोगे तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात दिखाई देगी।
ये डायग्राम बच्चों बनाना सीखो, बनाना डायग्राम बहुत जरूरी। जितना डायग्राम आप बनाएंगे, इन्वॉल्व होंगे, उतना ही ज्योग्राफी या कोई भी विषय, जैसे साइंस टेक है, ज्योग्राफी बेसिकली साइंस है ना बच्चों, तो जितना ज़्यादा डायग्राम बनाओगे उतना ही ज़्यादा आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी, समझ में आएंगी। तो थोड़ा सा ये काम किया करो भाई, हो सकता है इनिशियली आपको थोड़ा प्रॉब्लम लगे, बट इंजॉय आने लगा कुछ दिनों बाद। अब देखोगे यहाँ पर नियर अबाउट 95% कौन है, aagney. Are you getting this point? It means vertically extension of igneous rocks are near about 95%. But जब हॉरिजॉन्टली बात करते हैं तो लगभग 75% एरिया पर aagney और केवल 25% एरिया पर आपके इनकी उपस्थिति पाई जाती है। तो इस तरह से ये दोनों डायग्राम आपको याद रहने चाहिए। क्लियर? तो इस तरह से aagney चट्टानों की कुछ बातों को ध्यान रखिए। फिर बच्चों एक और भी खास बात दिखाई देती है, चूंकि चट्टानें इनिशियल फेज में बनी है, लंबे समय तक विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक घटनाएं घटी, परिणाम ये हुआ इनमें विभिन्न प्रकार के खनिजों की उपस्थिति पाई जाती है। यानी कि अब बात आते हैं, करते हैं कुछ इनके महत्व की। तो जब महत्व की बात करोगे तो आप सबसे पहले कह सकते हो विशेष रूप से धात्विक खनिजों से अत्यधिक संपन्न होती है। पता है बच्चों आप लोगों को, very very rich with different kind of metallic minerals specially. ऐसा नहीं मतलब और नहीं मिलते, नॉन मेटेलिक भी मिलते, but most of metallic minerals आपको इन्हीं चट्टानों में मिलेंगे। एक बात ध्यान रखना। और मेटेलिक में भी देखोगे जो मेटल जितना ही महंगा होगा इस प्रकार की उतनी पुरानी चट्टानों में मिलेगा। ये सबसे बड़ी खूबसूरती इसकी देखी जाती है। यदि सिंपल सा सोचो, कोई चट्टान पाँच करोड़ साल पुरानी है, कोई दस करोड़ साल पुरानी है, कोई बारह करोड़ साल पुरानी है, कोई पंद्रह करोड़ साल पुरानी है। एक सिंपल वे में सोचो तो उसी अनुसार सोचिए कि उसमें किस किस तरह के मिनरल्स मिलेंगे। जैसे मैं कहूँ प्लेटिनम, जैसे मैं कहूँ सोना, जैसे मैं कहूँ चांदी या कॉपर, आप उसी अनुसार समझ सकते हैं आयरन, आयरन आदि। जैसे आप सोचो प्लेटिनम किसमें मिलता होगा, सबसे महँगी है ना, तो ऑब्वियस सी बात है प्लेटिनम आपको विशेष रूप से पंद्रह करोड़ साल पुरानी जो चट्टान होगी, सोना लगभग दस करोड़ साल पुरानी होगी, चांदी लगभग पांच करोड़ साल पुरानी, तो कॉपर उससे, उससे कम, उससे कम, उससे कम। यानी कि ये चट्टानें जितनी पुरानी होती हैं उतने ही बहुमूल्य खनिजों से, उतने ही प्रीशियस मिनरल से, मेटलिक मिनरल से रिच होती हैं। ये बड़ी खास बात है, ये इनका खास महत्व देखा जाता है। फिर कुछ नॉन मेटलिक मिनरल्स भी मिलते, खासकर पत्थर वगैरह भी इसमें मिलते। ग्रेनाइट आप लोगों ने सुना होगा, ग्रेनाइट बिल्डिंग मटेरियल में बहुत महत्वपूर्ण खनिज के रूप में, बहुत महत्वपूर्ण मिनरल्स के रूप में काम करता है। आप देखोगे वह भी इसी में पाया जाता है। इस रूप में यह चट्टान बड़ी ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। यदि इसके वितरण की बात करें तो विश्व के विभिन्न भागों में इस प्रकार की चट्टानों का वितरण पाया जाता है। पता आप लोगों को, विशेष रूप से आप लोगों ने सुना होगा कैनेडियन शील्ड। आप लोगों के पास एटलस होगा तो नॉर्थ अमेरिका में जाइए और नॉर्थ अमेरिका में आप लोग कनाडा के एकदम उत्तर साइड में देखोगे जो हडसन बे है वो एरिया लिखा होगा वहीं पर कैनेडियन शील्ड नाम से समझ में आ रहा होगा। This Canadian Shield region is also known as mineral house और ट्रेजर हाउस ऑफ कनाडा। आप देखोगे कनाडा के बहुत सारे महँगे खनिज इस एरिया में मिलते हैं और आप लोगों ने टीवी पर भी कुछ इस टाइप के प्रोग्राम देखे होंगे, जैसे gold rush in Alaska. Gold rush in Alaska ये डिस्कवरी चैनल का बड़ा फेमस प्रोग्राम है। आप लोग देखोगे कई बार अलास्का, ये सब रीजन उसी में आता है। तो ये पूरा रीजन गोल्ड के, के लिए प्रसिद्ध है। यहीं पर यूरेनियम आप लोगों ने सुना होगा जरूर, Great Bear Lake, Great Slave Lake, Athabasca Lake, है ना। अथाबास्का के किनारे ही आप लोगों ने एक बड़ा फेमस शहर सुना होगा, यूरेनियम सिटी। यूरेनियम सिटी इसके लिए बहुत ही प्रसिद्ध है और कई बार क्वेश्चन पूछे गए। आप लोग जानते ही होंगे कि 2011 तक कनाडा दुनिया का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक राज्य, यूरेनियम उत्पादक देश हुआ करता था।
क्यों? क्योंकि इस पूरे एरिया में बड़ी मात्रा में। इसी तरह से आप लोगों ने सडबरी खान सुनी होगी। सडबरी खान विशेष रूप से निकिल के लिए फेमस है, कॉपर के लिए फेमस है, ओंटारियो खान चांदी के लिए फेमस है, है ना। तो इस तरह से आप लोग कह सकते हो कनाडा के विभिन्न भागों में बड़ी मात्रा में खनिज पाए जाते हैं because of specific kind of rocks are found there and that rocks are igneous rocks and these rocks are very very old, बहुत पुरानी है क्योंकि ये पूरा का पूरा भाग कैनेडियन शील्ड का पेंजिया का भाग है। और पेंजिया आप लोगों ने जरूर सुना होगा कि पेंजिया <clears throat> सबसे पुराना लैंड मास माना जाता है। उसी से टूट के आपका नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका बना है, अफ्रीका वगैरह बना है। तो इस तरह से आप लोग वहां पर समझ सकते हैं। या फिर साउथ अफ्रीका में जाएंगे तो कैनेडियन शील्ड के बाद दूसरा एक महत्वपूर्ण एरिया मिलता है ब्राजीलियन हाईलैंड्स। कैनेडियन शील्ड यदि उत्तरी अमेरिका में है तो दक्षिण अमेरिका में ब्राजील में आप लोग देखोगे ब्राजीलियन हाईलैंड है, that is very very famous for different kind of minerals और वह ब्राजील का ट्रेजर हाउस कहलाता है। आप लोग अपने एटलस में जाओ तो आप लोग देख सकते हो, इकोनॉमी मैप में देखो अपने एटलस में ऑक्सफोर्ड का हो तो, तो ब्राजील के पूर्वी भाग में जहां ब्राजीलियन हाईलैंड्स है वहां पे सोना, चांदी, कॉपर, डायमंड, अन्य डिफरेंट तरह के मिनरल्स इस पूरे रीजन में भरे पड़े हैं। आयरन का बड़ी मात्रा में, वो भी फाइन क्वालिटी का आयरन। या फिर जरा आप लोग और भी मामला, मामला को आगे बढ़ाओ तो आप लोग सिंपल वे में समझ सकते हैं, अपने यहाँ का कह सकते हैं विशेष रूप से भाई प्रायद्वीपीय भारत। प्रायद्वीपीय भारत में भी विशेष रूप से कर्नाटका पठार, दंडकारण्य पठार, छोटा नागपुर पठार, these are area very very famous for finest quality of iron ore. Karnataka plateau पे ही आप लोगों ने जरूर सुना होगा बाबा बुदान हिल्स, कुद्रेमुख, है ना। इसी तरह से दंडकारण्य छत्तीसगढ़ जो बास्तर प्लेटू भी कहलाता है, वहीं पर आप लोगों ने बैलाडीला खान सुना होगा। Bailadila Khan that is very very rich for finest quality of iron ore. या फिर आप लोगों ने छोटा नागपुर प्लेटुअस रीजन सुना होगा, यहां पर भी फाइन क्वालिटी का लोहा मिलता है। या अफ्रीका में आप लोग जाओगे तो साउथ अफ्रीका के विशेष क्षेत्र में देखोगे बहुत सारे आपको कटंगा प्लेटू आप लोगों ने सुना होगा, अफ्रीका के कोंगो वाले रीजन में, अफ्रीका का कोंगो डेमोक्रेटिक रीजन है, वहां पर देखो Katanga plateau very very famous for फॉर कॉपर, या साउथ अफ्रीका में आप लोग देखोगे गोल्ड, सिल्वर, आपके uranium, radium, platinum, diamond, different तरह के मिनरल्स यहाँ पर आपको दिखते हैं अलग-अलग क्षेत्रों में। तो मेटलिक मिनरल्स के लिए यह बहुत ही प्रसिद्ध है, इस बात को ध्यान रखना। या ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया भी तो उसी का पार्ट है ना, पेंजिया का, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट विशेष रूप से। तो वहीं पर आप लोगों ने कालगुर्ली, कुलगाड़ी जैसे फेमस खान जरूर सुनी होगी। तो इस तरह से इन सभी बातों को आप लोग ध्यान रखिए भाई, ठीक है। तो विश्व के विभिन्न भागों में यह चट्टान पाई जाती है। क्लियर? अब जरा कारवां आगे बढ़ाते हैं। तो आपको समझ में आ गया aagney चट्टाने, मैं समझता हूं बहुत है, मोर देन सफिशिएंट। अब कारवां आगे बढ़ाते हैं। जब कारवां आगे बढ़ता है तो इसी क्रम में एक और बात समझ में आती है अवसादी चट्टानों की। सोचने वाली बात है बच्चों, अवसादी चट्टान बनती कैसे हैं और इनका करेक्टर कैसा होता है। ये कुछ शब्द हैं जिन पर हमें विचार करना चाहिए। सबसे तो पहले अवसादी वर्ड पे ही ध्यान दो। अवसादी, अवसाद, अवसाद मतलब टूट फूट। किसका टूट फूट? जो कोई हार्ड रही होगी उसी की टूट फूट होती है। यस, यानी कि आप ये कह सकते हैं aagney चट्टानों के टूट फूट से, उनके अपक्षय एवं अपरदन से विशेष रूप से अवसादी चट्टानों की उत्पत्ति होती है। अब आप कहेंगे सर आप तो कुछ देर पहले बोल रहे थे कि aagney चट्टानों का अपक्षय अपरदन नहीं होता है, वक्त सबको तोड़ देता है। सुना होगा आप लोगों ने, बड़े बूढ़े बोलते अरे बेटा वक्त की बात है, सब कुछ बदल जाता है। भूगोल में एक बात इसी को दूसरे तरह से कही जाती है कि nothing is static under the sun. इस सूरज के नीचे कोई भी चीज स्टैटिक नहीं है, वक्त के साथ हर चीज बदल जाती है। यस, बिल्कुल सही बात है, वक्त के साथ हर चीज बदल जाती है। कितना हूं मजबूत पत्थर हो, कितना हूं मजबूत पत्थर हो, सैकड़ों सालों में, हजारों सालों में टूट फूट के बिखर ही जाएगा। अभी मैंने कहा ग्रेनाइट बहुत कठोर होती है, कितने साल नहीं टूटेगी? 100 साल, 200 साल, 500 साल, 1000 साल, 2000 साल, 4000 साल। यहां तो करोड़ों करोड़ों सालों की बातें हो रही हैं भाई। तो वक्त के साथ हर चीज बदल जाती है, इसलिए कहा जाता है कि nothing is static under the sun. बिल्कुल सही बात है। जैसे जरा सोचो, यहां पर कोई चट्टान पड़ी हुई है, ये मान लो कोई aagney चट्टान है, बड़ी कठोर है, बड़ी मजबूत है भाई, ठीक है, मानते हैं, कॉम्पैक्ट है। यहां पर सूरज साहब है, है ना। सूरज की धूप पड़ी, दिन के समय चट्टान गर्म होगी, गर्म कोई भी चीज होती है तो फैलती है। रात हुई, टेम्परेचर कम हुआ, सिकुड़ेगी। यानी कि फैलने और सिकुड़ने की क्रिया निरंतर चल रही है, निरंतर चल रही है। परिणाम एक दिन ये आएगा कि ये चट्टान निश्चित ही बिखर जाएगी, टूट फूट जाएगी। क्योंकि जब भी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन की प्रोसेस होती है तो डेफिनेटली कोई भी रॉक पाउडर जैसी बन जाती है। पता आप लोगों को? Yes, it happened with these kind of hard rocks. यानी कि aagney चट्टानों का जब अपक्षय अपरदन होता है तो जरा सोचिए, यहाँ पे आके निक्षेपण हुआ, यहाँ पर आके निक्षेपण हुआ, ये नीचे आके जमा हो गई। ठीक है भाई, जमा हो गई। इमेजिन करिए कि यहाँ पर भी, इमेजिन करो कि यहाँ पर भी aagney चट्टान कोई पड़ी हुई है, इसका करेक्टर थोड़ा दूसरे तरह का है, ये भी टूटी फूटी और वक्त के साथ इसके भी अवसाद आके यहाँ पर जमा हो गए। ये देखिए, इतने में हो सकता है कहीं से बहता हुआ पानी आया और अपने साथ बड़ी मात्रा में चीजों को घोल के लाया, मिट्टी को, कुछ और चीजों को, कठोर चट्टान रही होगी उसे घोल के लाया और ला के यहाँ पे फैला दिया, यहाँ पे ला के इसने फैला दिया। लो भाई, यानी कि लंबे समय तक निक्षेपण की क्रिया हुई और निक्षेपण की इस क्रिया से परतें बननी शुरू हुई और अलग-अलग परतों का निर्माण हुआ। इसीलिए चूंकि इनमें परतों की उपस्थिति पाई जाती है, इसीलिए ये परतदार चट्टानें भी कहलाती हैं। याद रहेगा बच्चों, दो वर्ड हो गए, अवसादी चट्टानें and due to presence of strata, different kind of strata, it also known as stratified rocks या परतदार चट्टानें भी कहते हैं। अब जरा आगे देखो, यदि ये परतदार चट्टानें हैं और कणों के अपक्षय एवं अपरदन, चट्टानों के अपक्षय एवं अपरदन से बनी हुई हैं, तो कणों, कण जो यहाँ पे मिलेंगे उनमें देखो स्पेस होगा, और जब भी कणों के बीच स्पेस होगा तो इतने में बारिश हुई है ना, ये देखो बारिश हुई और बारिश हुई तो पानी आसानी से प्रवेश कर गया। यानी क्या कह सकते हो, ये चट्टानें परतदार होती हैं और इनमें कणों के बीच स्पेस पाया जाता है, जगह पाई जाती है, इसीलिए इनमें पानी आसानी से प्रवेश कर जाता है। और बच्चों ये एक बड़ी खास बात है कि जहां पानी होगा वहीं पर जीवन होगा। ये जीवन का एक बहुत बड़ा सत्य है, क्योंकि जल ही जीवन है, एक बात कही जाती है। और वहीं पर प्राइमरी कुछ वेजिटेशंस बनेगी, सेकेंडरी वेजिटेशंस बनेगी, टर्सरी वेजिटेशंस बनेगी। और जब भी किसी क्षेत्र में वेजिटेशंस डेवलप होंगी तो डेफिनेटली उस क्षेत्र में कुछ समय बाद आप देखोगे विशेष रूप से जंतुओं का विकास अवश्य होगा। यानी कि ऐसे क्षेत्र में इस प्रकार की चट्टानों में विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों और विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं का विकास जरूर होता है। ठीक है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी महत्वपूर्ण है भाई। इनमें वनस्पति वगैरह बहुत ज्यादा पाई, इनमें नहीं पाई जाती, ध्यान रखना बच्चों। इसीलिए एक बात कही जाती है कि पत्थर में फूल नहीं खिलते, फूल किसमें खिलते हैं? मिट्टी में ही खिलते हैं। इसे एक बात समझ में आ रही है, क्या मतलब है इसका? मतलब है जीवन की उत्पत्ति, जीवन का विकास, जीवन के विकास योग्य परिस्थितियां मिट्टी में ही पाई जाती, मुलायम चट्टानों में ही पाई जाती। इसका मतलब समझ में आ गया कि मिट्टी क्या है, एक प्रकार की चट्टान है। वह प्रकार कौन सा है? अवसादी प्रकार। मिट्टी एक अवसादी प्रकार की चट्टानों का सर्वोत्तम उदाहरण है। और मिट्टी देखते कितनी सॉफ्ट होती, जिसमें अलग-अलग कण होते हैं, जिसमें जल का प्रवेश आसानी से हो जाता है। जैसे जलोढ़ मिट्टी आप लोगों ने सुना होगा, जैसे जलोढ़ मिट्टी आप लोगों ने विशेष रूप से सुना होगा, उसमें इस तरह की स्थिति आसानी से आप लोग देख सकते हो, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो थोड़ा सा भाई सोचिए, विचार कीजिए, ये बड़ी खास बात, ये सब करेक्टर्स ध्यान रखने, रखने वाले। अब यहीं से एक बात आगे निकलेगी कि मान लो इस प्रकार की चट्टानों में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु एवं वनस्पति पैदा हुए, खूब पैदा हो गए, खूब लट ऑफ, जितना आप सोच सकते हो। और एक दिन यह स्थिति आई, भूगर्भिक हलचल हुई और ये साहब लोग इसी में दफन हो गए। लो भाई, तो जरा सोचो भाई क्या होगा, ये दफन होंगे तो बन जाएंगे जीवाश्म। यानी कि अवसादी चट्टानों का एक अगला करेक्टर क्या होगा कि यह जीवाश्म से अत्यधिक संपन्न होती हैं, भरी हुई होती हैं। समझ में आ रही बात? जीवाश्म से भरी हुई होती हैं, इनकी सबसे बड़ी विशेषता है। जीवाश्म विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं। जीवाश्म ये ठोस भी हो सकता है, द्रव भी हो सकता है, और गैस भी हो सकती है भाई। यदि ठोस हुआ तो क्या बनेगा? कोयला, कोल। द्रव हुआ तो फिर बनेगी यानी पेट्रोलियम, और गैस बनी तो क्या हुई? प्राकृतिक गैस। यस बच्चों, आप लोग जानते होंगे यही जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं, फॉसिल्स फ्यूल, कोयला, petroleum and natural gas, all these are example of fossils and simply known as fossils fuel. और वर्तमान समय में in present time all fossils fuel are very very important because दुनिया में जो भी ग्रोथ हो रहा है बेटा उसके पीछे कहीं ना कहीं इस एनर्जी की, इस ऊर्जा की उपलब्धता, अवेलेबिलिटी बहुत मायने रखती है। ठीक है, ये जो प्लेन चलती है पेट्रोलियम से चलती है, देखते हो कैसे उड़ती है, ट्रेन चलती है पेट्रोलियम से चलती है। अब आप कहेंगे कि सर पहले तो कोयला से चलती थी, बिल्कुल बेटा कोयला से चलती थी, वक्त के साथ टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन होता, होता गया। आप खास बात देखो कि जब कोयला से चलती थी तो स्पीड कम थी, पर अब डीजल से चलती है तो देखो कितनी तेज चलती। आने वाले समय में तो अब प्रयास हो रहा है कि भाई प्राकृतिक गैस से चले, बिल्कुल हो सकता है। तो सिंपल कहने का मतलब ये है कि ये विभिन्न प्रकार की ऊर्जा के स्रोत भी हैं, इन्हीं में कोयला, इन्हीं में पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस पाया जाता है। कई बार पेपर में इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं कि कोयला किस प्रकार की चट्टानों में मिलता है, तो अब याद रहेगा कोयला अवसादी चट्टानों में मिलता है। सारी प्रक्रिया मैंने बता दी। फिर जरा सोचो, ये घटना सब हजारों लाखों करोड़ों साल पहले हुई, जिसकी वजह से फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस हुई और ये अलग-अलग बने। इसमें भी एक खास बात बच्चों ध्यान रखना, यह फॉसिलाइजेशन की प्रोसेस यानी कि जीवाश्मीकरण की जो क्रिया हुई, इसमें खास बात यह है कि क्या बनेगा, यानी कि कोयला बनेगा, पेट्रोल बनेगा या प्राकृतिक गैस बनेगी, it directly depend on pressure, time, इन पर निर्भर करता है। जरा सोचो, यदि गहराई कम हुई, ज्यादा गहराई में दफन नहीं हुए जीव जंतु वनस्पति, तो वे सोलिडिफाई होके बना देंगे कोल। ज्यादा जमीन में चले गए, लिक्विफाई हो जाएंगे, बना देंगे प्राकृतिक गैस, और बहुत गहराई में चले जाएंगे और हाई टेम्परेचर मिल जाएगा तो फिर बन जाएंगे गैस। इसीलिए आप लोग एक बड़ी खास बात देखोगे, कोयला कम गहराई में, पेट्रोलियम उससे भी ज़्यादा गहराई में और गैस उससे भी ज़्यादा गहराई में। आप देखोगे कई बार कोयला 100-200 मीटर, 150 मीटर, 50 मीटर की गहराई में मिल जाता है, कई बार तो ओपन माइनिंग में ही मिल जाता है, खुली खानों में मिल जाता है, बहुत ही कम गहराई, कुछ मीटर, कुछ फुट। तो वहीं पर आप लोग देखोगे पेट्रोल 5, 6, 7, 8 किलोमीटर तक गहराई में मिलता है। और वहीं पर जब नेचुरल गैस की बात करोगे तो ये मिलते हैं 8, 9, 9, 10, 11 किलोमीटर की गहराई में मिलते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग कंडीशन में ये सब बनते हैं। यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है। फिर अब नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स, चूंकि इन चट्टानों में आसानी से जल प्रवेश कर जाता है, मुलायम होती हैं, तो इसी पर तुम लोग देखोगे हम पालतू वनस्पति भी उगाते हैं। अब कहेंगे पालतू वनस्पति सर ये क्या बला है? अरे पालतू वनस्पति मतलब फसल, फसल उगाएंगे तो खाद्यान्न फसलें होंगी, यानी कि गेहूं होगा, चावल होगा, धान होगा, जो भी सोच सकते हो, दलहन तिलहन, डिफरेंट तरह की फसलें हम ले पाएंगे। तो यानी कि जहां फसल पैदा होगी वहां मानव होगा। इसका मतलब है विश्व की अधिकांश जनसंख्या, सिविलाइजेशन का आधार, अधिकांश आधार, अधिकांश जनसंख्या इसी प्रकार की चट्टानों में पाई जाती है। तो यानी कि मानव सभ्यता का केंद्र भी है, इस रूप में इन चट्टानों को देखा जाता है। एक बात और है इन चट्टानों की, ये चट्टानें वक्त के साथ हार्ड भी हो जाती हैं, खासकर जो बहुत गहराई में होती हैं, 50-50 मीटर, 100-100 मीटर की गहराई में जो शुरू में एकदम बनी है, जैसे सोचो ये वाली, ये जो परत है, सोचो इतने ऊपर से प्रेशर पड़ा, दबाव पड़ रहा है, हजारों लाखों सालों से दबेंगी तो कॉम्पैक्ट हो जाएंगे, कठोर पत्थर के रूप में बदल जाएंगे। तो जब कठोर पत्थर के रूप में बदल जाएंगी तो उन्हीं का एग्जाम्पल आप लोगों ने जरूर सुना होगा, लाइम यानी कि मार्बल्स वगैरह, चूना पत्थर कह सकते हो, सिंपल सैंडस्टोन।
बलुआ पत्थर, चूना पत्थर और बलुआ पत्थर इन्हीं प्रकार की चट्टानों में विशेष रूप से बच्चों पाए जाते हैं। ये ध्यान रखना, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर इन्हीं चट्टानों में पाए जाते हैं जिनका विशेष रूप से बिल्डिंग मटेरियल के रूप में प्रयोग होता है। लाल किला देखा होगा आप लोगों ने, चाहे दिल्ली का लाल किला हो, आगरे का लाल किला हो, मांडू का किला हो, बहुत सारे पुराने समय के मंदिर देखेंगे आप, उनमें सामान्यतः लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग बड़ी मात्रा में हुआ रहता है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बड़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। ठीक, तो इस तरह से इन सभी बातों को आप लोग भाई ध्यान रखिए अवसादी चट्टानों से संबंधित। यानी कि ये भी कह सकते हो विशेष रूप से नदियों के अवसादों द्वारा लाए गए जो बड़े-बड़े मैदान हैं, जैसे सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान, ह्वांगहो मैदान, यांगत्सीकियांग मैदान, मेसोपोटामियन मैदान, मिसिसिपी का मैदान, नाइल का मैदान, पराना पराग्वे उरुग्वे मैदान, ये ज़्यादातर मैदान जितने भी हैं all are found by these kind of sedimentary rocks. और देखोगे दुनिया की बड़ी पॉपुलेशन यूरोप का नॉर्थ यूरोपियन प्लेन्स आप देखोगे, most of population of the world settle in this region. So this point of view again this rocks are very very important. तो इसकी बात समझ में आ गई कि ये चट्टानें अपक्षय अपरदन से बनती हैं, किसके? aagney चट्टानों के। इनमें दो कणों के बीच जगह अधिक होती है, इसीलिए जल के प्रति आसानी से प्रवेश होती है, इसीलिए इसमें वनस्पति का बहुत अधिक विकास होता है और इसीलिए इसमें जीवाश्म की उपस्थिति पाई जाती है। ठीक है, और इसमें लाइमस्टोन, रेड सैंडस्टोन निचले भागों में पाए जाते हैं। ये सभी कुछ बातें ध्यान रखना। अब हम आते हैं तीसरी कौन सी है भाई चट्टान, थोड़ा सा अच्छा हाँ, फैलाव के हिसाब से, फैलाव में मैंने बताया था आप लोगों को, पृथ्वी के क्रस्ट पर आप लोग लोग जब देखोगे क्षैतिज रूप से तो लगभग 75% भाग पर इस प्रकार की चट्टानों की उपस्थिति पाई जाती है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से चट्टान महत्वपूर्ण मानी जाती है। क्लियर? देन बच्चों थोड़ा सा कारवां आगे बढ़ाइए, एक और बची हुई है, कौन सी? रूपांतरित चट्टानें। रूपांतरित या कायांतरित है ना, या कह सकते हो मेटामॉर्फिक रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक्स।
नाम से आपको समझ में आ रहा होगा मेटामॉर्फिक, यानी ऐसी चट्टानें जिनमें बहुत ज़्यादा मॉर्फिज्म हुआ है, मेटामॉर्फिज्म हुआ है, यानी व्यापक परिवर्तन, है ना। तो आप सिंपल वे में कह सकते हैं रूपांतरित चट्टानें वे चट्टानें होती हैं जिनके रूप रंग में इतना अधिक परिवर्तन हो जाता है, उनकी बनावट में, कणों के बनावट में, कणों के व्यवस्था, व्यवस्था में इतना अधिक अरेंजमेंट हो जाता है कि यह पहचानना बहुत मुश्किल हो जाता है कि वास्तव में ये चट्टान किस मातृ चट्टान से बनी है। Highly metamorphism in, in the whole aspect, either color, texture, whatever you can imagine, most of things has been changed and you can't identify कि actually which is a mother rock, ये किससे बनी हुई है, you can't identify. Mother rock कौन सी है, you can't identify. आसानी से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, एक आम आदमी नहीं है आसानी से आइडेंटिफाई कर सकता है। जैसे कोयले से हीरा बनना, आप क्या पहचान कर पाओगे इतनी आसानी से कि कोयले से हीरा बना है? एक आम आदमी को दे दिया जाए कि अरे यार क्या कह रहे हो यार, ऐसे कैसे। बट जब केमिकली देखते हैं, केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो आप लोगों ने जरूर सुना होगा कि हीरा और कोयला दोनों कार्बन के अपरूप हैं, allotropes. Both are allotropes of carbon, यानी कि कई मामलों में बड़ी सिमिलैरिटी है। यस, बिल्कुल सही बात है। पर एक सिंपल वे में आप देखोगे तो जहां पर कोयला कंपैरेटिवली सॉफ्ट होता है तो वहीं डायमंड हार्डेस्ट होता है। कोयला लाइट का 100% एब्जॉर्बेंट होता है तो वहीं पर डायमंड 100% रिफ्लेक्टेंट होता है, पूर्ण परावर्तन देखा जाता है, इसीलिए हीरा देखो चमकता है। बड़ी खास बात है, समझे? तो इस तरह से प्रकाश देखोगे, कोयला प्रकाश को पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है, परंतु वहीं आपका कोई डायमंड है प्रकाश को भी रिफ्लेक्ट कर देता है, हीट को भी रिफ्लेक्ट कर देता है, इसलिए हीरा देखोगे लंबे समय तक ठंडा बना रहता है। तो इस तरह से करेक्टर में बहुत डिफरेंस देखा जाता है। तो इस तरह से इन बातों को आप लोग ध्यान रख सकते हैं। अब जरा सोचो बच्चों, ये बनती कैसी है भाई?
तो ये बनती है बच्चों ताप दाब की विशिष्ट दशाओं पर बनती है, ये बनती हैं ताप दाब की विशिष्ट दशा। तो बच्चों इसका निर्माण कैसे होता है ये समझने वाली बात है। तो सिंपल सी बात है, इस प्रकार की चट्टानों के निर्माण के लिए ताप, दाब और समय, ये तीन फैक्टर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। अब आप कहेंगे सर ताप, दाब और समय ये क्या मतलब? बिल्कुल बेटा, ताप एक ऐसा प्राकृतिक गुण है, प्रकृति में पाए जाने वाला एक ऐसा भौतिक गुण है जो हर चीज के भौतिक गुणों को बदल देता है। या यूँ कहो इस पृथ्वी पर पाई जाने वाली वस्तुओं के भौतिक गुणों में परिवर्तन के लिए the most important factor is temperature and pressure. आपके भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है। आप कभी टेस्ट करके देखो, नहीं विश्वास है, सुबह से लेकर शाम तक धूप में खड़ा होकर देखो ना आप बदल जाए, पहचान आपकी नहीं हो पाएगी। मान लो सुरेश को बड़ा मूड में आया और कह रहा आज सर मैं टेस्ट करके रहूँगा, और सुबह आठ बजे से लेके शाम के चार बजे तक धूप में खड़ा है, मतलब बीच में पानी वानी मिलता रहे, ऐसी बात नहीं है, मेरा मतलब उससे नहीं। शाम को घर में जाएगा, बाल खड़े खड़े है ना, चेहरा कुछ मुरझाया हुआ, स्किन एकदम डल, किवाड़ खटखटाया, मम्मी ने किवाड़ खोला, मम्मी मैं आ गया। मम्मी कहेंगी बेटा ठीक है तू तो मम्मी बोल रहा है, पर तू है कौन? अरे मम्मी मैं ही सुरेश हूँ। नहीं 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 नहीं, रुक जा रुक जा, तू सुरेश नहीं, आवाज तो लग रही है पर तू बेटा एकदम बदल गया, ऐसे सुरेश तो नहीं था जो सुबह गया था एकदम लुटा पिटा सा। बिल्कुल बेटा, आपके स्किन, आपके बाल, आपके बहुत सारे जो गुण हैं बदल जाएँगे। भौतिक गुणों में परिवर्तन के लिए ताप बहुत बड़ा जिम्मेदार कारक है। आज एक इमेजिन करते हैं, मान लो आज मैं इस क्लास में पढ़ा रहा हूं और आज हम डिसाइड करते हैं सभी लोग मिलके, यस, कि सर इस क्लास में ये जो कुर्सी है इसको लेके चलते हैं और जमीन में दो हज़ार मीटर की गहराई में गाड़ देते हैं, तीन हज़ार मीटर की गहराई में गाड़ देते हैं। और मैं फिर कहता हूं बच्चों देखो ये निर्णय लिया जा रहा है कि हम सभी लोग पांच करोड़ साल बाद मिलेंगे। अब फिर सरप्राइज होगा, अरे सर पांच करोड़ साल बाद कैसे मिलेंगे, ये भी संभव है क्या? यस, मैंने पहले भी कहा है, लाइफ में ध्यान रखना, कभी भी कभी ट्रबल में रहना तो एक वर्ड बोल लेना, everything is possible under under the sun.
इस सूरज के नीचे हर कुछ संभव है, बिल्कुल संभव है। हम लोग पांच करोड़ साल बाद मिलते हैं कहां भाई? इंद्र के दरबार में। जैसे आप लोग जानते होंगे हिंदू माइथोलॉजी में या मोरलेस सभी माइथोलॉजी में माना जाता है, हेवन, हेल एंड हेवन का कंसेप्ट है। हर धर्म में देखोगे, जो भी आपका धार्मिक समूह, आप अच्छे कर्म करिए, प्रशासक बनिए, बढ़िया जनता का न्याय करिए, जनता के साथ सहयोग करिए, सबकी दुआएं रहेंगी, स्वर्ग मिलेगा। हम लोग इंद्र के दरबार में बैठे हुए होंगे और वहां पर सूरा सुंदरी कहानी की परियां डांस कर रही होंगी। वहां पर पता चला कि अप्सराएं आएंगी, डांस कर रही होंगी, सोमरस का सभी लोग रसपान कर रहे होंगे। इसी में कोई भागता हुआ आएगा, सुरेश कहेगा सर वो देखिए तुसी ग्रेट, तुसी ग्रेट। अरे भाई क्या हुआ? तो सर वो देखिए जो हमने जमीन के नीचे तीन हजार मीटर की गहराई में वो जो कुर्सी गाड़ी थी लकड़ी वाली, वो हीरा बन गई। Could it possible? Yes, again it possible. How? Just think, this लकड़ी, this wood is a example of carbon. जब जमीन में गाड़ोगे तो कुछ समय बाद यह बनेगी कोयला, और कोयले में फिर टेम्परेचर प्रेशर का इफेक्ट आएगा। तो after a very long time, very long time उसके मॉलिक्यूल्स का अरेंजमेंट किस तरह से हो जाएगा? तो डायमंड के मॉलिक्यूल्स के रूप में अरेंज हो जाएगा, यानी कि डायमंड बन जाएगा। बिल्कुल सही बात है, इसी तरह से बनता है। इसीलिए देखो केमिकली जब केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आप पढ़ोगे तो कार्बन के ये दोनों हेलोट्रॉप्स हैं। तो इस तरह से इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन होते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि ऐसी चट्टानें जिनके रूप रंग में इतना अधिक परिवर्तन हो जाए कि यह पहचानना मुश्किल हो जाए कि वास्तव में ये बनी किससे हैं, तो वही रूपांतरित चट्टानें कहलाती हैं। चूंकि इनके बनने में बहुत अधिक समय लगता है, ये बहुत अधिक प्रेशर पर बनती हैं, हाई टेम्परेचर पर बनती हैं, तो वह स्थिति कहाँ मिलती है? जमीन के काफ़ी गहराई में मिलती है, तो काफ़ी निचले भागों में मिलती हैं। ये भी इनका करेक्टरिस्टिक्स है जनरली, पहली बात। सेकंड, बहुत कम मात्रा में मिलती है क्योंकि लंबा समय है, खोज पाना बहुत मुश्किल है, तो इसीलिए ये चट्टानें बड़ी ही प्रीशियस मानी जाती है, महंगी मानी जाती है। यानी कि महंगे पत्थर, प्रीशियस जो स्टोन्स हैं, they are example of metamorphic rocks. Like आप कह सकते हो मोती है ना, पर्ल वगैरह जो होते हैं, आपके मूंगा कोरल्स वगैरह जो होते, कोरल पत्थर आपने पन्ना पहना होगा, नीलम, अगेट, माणिक्य, बहुत सारे इस तरह के जो कीमती पत्थर हैं, महंगे पत्थर हैं, all are example of metamorphic rocks.
याद रहेगा, डायमंड, माणिक्य, मूंगा, अगेट, नीलम, ये सभी इसके एग्जाम्पल्स के रूप में हम लोग कह सकते हैं, जिनकी उपस्थिति बहुत कम पाई जाती है और इनका उपयोग इसीलिए ऑर्नामेंटल पर्पस से यानी कि आभूषण की दृष्टि से विशेष रूप से किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा सफायर वगैरह हम लोग पहनते हैं, नीलम वगैरह पहना जाता है, नीलम है, कोरल्स हैं, है ना, ये सभी डायमंड तो खैर पॉपुलर है ही। तो इस तरह से आभूषण के दृष्टि से महत्वपूर्ण मानी जाते हैं। चलिए बच्चों, ये तो हुआ चट्टाने तीन प्रकार की, कौन कौन सी? आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित, जिनके विभिन्न प्रकार के कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके विभिन्न प्रकार के उपयोग, इनके क्षेत्र आप लोगों को मैंने बताया। अब जरा इन चट्टानों के बारे में यदि आप देखें तो एक और अगला कंसेप्ट बनता है, वह है चट्टानों का चक्र। चट्टानों का चक्र, साइकिल ऑफ रॉक्स। बच्चों एक बड़ी खास बात है, क्या ऐसा हो सकता है कि इस पृथ्वी पर जो चट्टान जिस रूप में बन गई है, क्या वो हमेशा उसी रूप में स्थिर रहेगी? सोचिए, क्या ये संभव है? नो, नेवर एवर, कभी नहीं, क्योंकि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है। परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, बिल्कुल सही बात है। यानी कि आज जो चट्टान है, आग्नेय चट्टान है, कल को हो सकता है वह अवसादी बन जाए। जो आज अवसादी है हो सकता है रूपांतरित बन जाए, जो आज रूपांतरित है वो हो सकता आग्नेय बन जाए, बिल्कुल। और यह चक्र कुछ निश्चित दशाओं में निरंतर चलता रहता है और एक एक चट्टान का दूसरी चट्टान में परिवर्तित होने की प्रक्रिया ही चट्टानों का चक्र कहलाता है। सोच सकते हैं आप लोग। इसीलिए कहा जाता है कि there is nothing static under the sun. ये भी लाइन ध्यान रखना, there is nothing static under the sun. इस सूरज के नीचे कोई भी चीज स्थायी नहीं है, निरंतर हर चीज में हर क्षण परिवर्तन होता रहता है। ये हो सकता है कि किसी में परिवर्तन की दर तीव्र हो, किसी में परिवर्तन की दर मंद हो, but ultimately changes are always there. You can't stop changes, you can only change their speed. आप रोक नहीं सकते, प्रकृति के नियमों के विपरीत हो जाएगा बेटा।
तो इस तरह से यदि हम देखें तो कई तरह की बातें सामने आएँगी। जरा देखो कैसे भाई चक्र कैसे बनता। तो सिंपल सी बात है, यदि इस संदर्भ में देखा जाए, देखिए भाई जरा, देखो भाई, मान लो सपोज ये aagney चट्टान है, aagney अवसादी, और ये क्या है, रूपांतरित। तीन प्रकार की चट्टानें देखी जा सकती हैं जो यहां पर हैं। अब ये कैसे चेंज हो रही हैं, तो देखो भाई, मान लो कोई aagney चट्टान है, इसका उत्थान हो गया, ये जमीन के नीचे धसी थी, फिर इसका अपक्षय अपरदन हुआ। कोई भी चीज कितना हो सख्त हो बेटा, जब सूरज के संपर्क में आएगी तो निश्चित रूप बदलेगा। मैंने बोला था शुरू शुरू में कि चट्टानें स्टैटिक नहीं रह सकती हैं, ज्यों सूरज की धूप पड़ेगी दिन में फैलेगी, रात में सिकुड़ेगी, परिणाम होगा इस टूट फूट की क्रिया शुरू होगी। यानी कि सबसे पहले उत्थान होना चाहिए, जो जमीन में दफन है उसका उत्थान हो, ऊपर आ जाए, सूर्य के संपर्क में आ जाए, फिर तुरंत अपक्षय की क्रिया होगी, अपरदन की क्रिया होगी और अवसाद बनेंगे, बन जाएगी अवसादी चट्टानें। तो कैसे अवसादी चट्टानें बन जाएगी aagney चट्टान? तो यही चट्टान यदि दफन हो जाए और ज्यों दफन होगी ताप और दाब मिलेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पृथ्वी में जैसे जैसे नीचे जाते हैं प्रति 32 मीटर पर एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो जब बहुत ज़्यादा गहराई में जाएँगे तो इतना अधिक टेम्परेचर होता है, एस्थेनोस्फीयर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो जब क्रस्ट का कोई भाग वह किसी तरह से जमीन में समा जाता है तो परिणाम ये होता है कि तुरंत वो पिघल जाता है। फिर हो सकता है कहीं पर ज्वालामुखी की क्रिया के रूप में वो बाहर निकले, yes same time it happened, तो परिणाम होगा दफन होने से वो पिघल जाएगी, ताप अधिक ताप मिलने से पिघलेगी, दाब मिलने से पिघलेगी, परिणाम ये होगा कि बन जाएगी aagney. अब जरा देखो, अवसादी चट्टान सेम दफन हो जाए और ताप और दाब मिल जाए। अभी मैंने बोला था ना, कोयला, कोयला को दफन कर दो तो बन जाएगा लंबे समय बाद रूपांतरित। तो रूपांतरित कैसे? इसका उत्थान हो जाए, जो उत्थान होगा अपक्षय और अपरदन हो जाएगा, तुरंत अपक्षय एवं अपरदन होगा, और अपक्षय एवं अपरदन का परिणाम ये होगा कि चट्टान का करेक्टर बदल जाएगा। आप कहेंगे सर ऐसा भी? यस, हीरा भी बेटा वक्त के साथ टूट फूट जाता है, क्रैक कर जाता है, उसमें भी बदलाव आ जाता है, जैसा कि आप लोग जानते हो। वक्त के साथ देखते होगे हीरा धीरे धीरे पीला सा पड़ने लगता है, कमजोर होने लगता है, एक दिन ब्रेक कर जाता है, है ना। तो इस तरह से रूपांतरित चट्टाने। अब जरा देखो aagney चट्टाने कैसे रूपांतरित बनेगी, तो रिक्रिस्टलाइजेशन हो जाए, पुनर्रवाकरण हो जाए, पुनः रवाकरण यानी रिक्रिस्टलाइजेशन होते ही तुरंत वो चट्टाने यानी कि जमीन के अंदर ही ताप और दाब की परिस्थितियां मिलेंगी, तो ये धीरे धीरे रीअरेंज होके ये बन जाएगी। और फिर ये कैसे भाई, संगलन, संगलन यानी कि पिघल जाए, हाई टेम्परेचर और मिल जाए, जैसे डायमंड ही है, ठीक है कितना हो हार्ड है, परंतु 1500 डिग्री टेम्परेचर, 1200 डिग्री टेम्परेचर, इतना टेम्परेचर यदि दे दिया जाए तो वह भी पिघल जाएगा। अब पिघल गया, गर्म हो गया, आग की स्थिति बन गई, अब ठंडा होगा लंबे समय बाद तो क्या होगा, आग नहीं हो जाएगी, क्योंकि उसका रूप रंग तब तक बदल जाएगा हाई टेम्परेचर पर पिघलते। तो इस तरह से आप देखोगे चट्टानें एक रूप से दूसरे रूप में निरंतर बदलती रहती हैं, चलती रहती हैं, बदलती रहती, चलती रहती, बनती रहती। इसीलिए प्रकृति में कहा जाता है परिवर्तन प्रकृति का नियम है। और इसी का परिणाम दे देखा जाता है कि ये जो चट्टानें हैं अपना रूप रंग बदल देती हैं, इसीलिए कुछ नई नई किस्म की चट्टानें प्राय बनती रहती हैं और आपके पेपर में कई बार उस प्रकार की चट्टानें पूछी जाती हैं। जैसे रूपांतरित चट्टानें बनकर क्या बनती हैं, जैसे जरा सोचो, आप लोगों ने जरूर सुना होगा डोलामाइट, चौक। चौक जो है वह एक अवसादी चट्टान है, परंतु वह रूपांतरित होकर बना देता है marble. Same dolomite marble, shale slate बना देती है ना। इस तरह से कॉन्ग्लोमेरेट क्वार्ट्जाइट बन जाता है। तो इस तरह से बहुत सारी चट्टानें बनती रहती हैं। फिर aagney chattane, जैसे ग्रेनाइट aagney चट्टान है, परंतु वह बदल के नीस बन जाता है, है ना। तो इस तरह से चीजें बनती रहती हैं। या अवसादी चट्टानें ही रूपांतरित होके कुछ और बन जाती हैं, यानी कि और भी रूपांतरित हो जाती हैं, जैसे गैब्रो सर्पेंटाइन, गैब्रो सर्पेंटाइन बन जाती हैं। तो वो थोड़ा सा डाटा आप लोग ध्यान रखना, वो कई बार पेपर में पूछता है, हो सकता आने वाले समय में पूछ लिया जाए, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। थोड़ा थोड़ा मैं यहाँ बना दे रहा हूँ, इन तीन चार पांच को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। अब जरा देखो, मान लो अवसादी है, ये क्या बनाएगी? अवसादी यानी कि जो सेडिमेंट्री रॉक है वह रूपांतरित होके कौन सी बनाएगी? आप लोगों ने जरूर नाम सुना होगा चौक, तो मार्बल, डोलोमाइट, मार्बल, कॉन्ग्लोमेरेट, ये ध्यान रखना हिंदी में वही कहा जाता है, क्वार्ट्जाइट, क्वार्ट्जाइट, सेल, स्लेट, याद रखना सभी, इन सभी को कुछ आप लोग ध्यान रख सकते हैं। यहां पर आप कह सकते हैं इग्नियस रॉक्स, तो मेटामॉर्फिक, इसी में जैसे आप लोगों ने सुना होगा ग्रेनाइट, ग्रेनाइट क्या बनाती है? नीस, ये जी साइलेंट रहता है, ध्यान रखना, नीस, basalt, amphibolite, amphibolite, basalt, schist, basalt schist. अब यहाँ पे एक खास बात ये देखी जाती है कि ये जो मेटामॉर्फिक रॉक है यह रीमेटामॉर्फिक हो जाती है, ध्यान रखना बच्चों आप लोग, यानी कि और भी ज्यादा चेंजेस हो जाती है। तो उसी में आप लोगों ने सुना होगा नाम स्लेट। स्लेट क्या कर जाती है बनके? स्लेट बन जाती है आपकी phyllite, slate phyllite, phyllite schist, phyllite schist, gabbro, gabbro serpentine, ये विभिन्न तरह की चट्टानें बनती रहती हैं। इन सभी को थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिए, ये कई बार पेपर में आती हैं। तो इस तरह से हमने आज की क्लास में पढ़ा, क्या पढ़ा बच्चों, कि विशेष रूप से यदि हम कहें तो आप ये कह सकते हैं कि चट्टान कैसे बनी। तो मैंने बताया कि चट्टान विभिन्न प्रकार के खनिजों के मिश्रण से बनी और खनिज विभिन्न प्रकार के तत्वों से बने, और उन्हीं तत्वों में आप लोगों ने विशेष रूप से देखा जैसे ऑक्सीजन, सिलिका, एल्यूमिनियम, आयरन पढ़ा होगा आपने, कैल्शियम, मैंगनीज, मैग्नीशियम, ये बहुत सारे काम करते हैं, सात आठ महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। फिर उसी मैंने बनाया बहुत सारे खनिज बनते हैं, दो हजार से भी अधिक बनते हैं खनिज, परंतु उन्हीं खनिजों में फेल्सपार, क्वार्ट्जाइट है ना, पायरोक्सिन, ओलिविन, माइका, ये सभी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके बाद आपने देखा, इसके बाद आपने देखा कि मैंने उनका विस्तार बताया, aagney चट्टानों का वर्णन मैंने शुरू किया। उन्हीं aagney चट्टानों में आप लोगों ने देखा कि क्या-क्या इनकी स्थिति है, कैसे करेक्टरिस्टिक्स हैं, वो मैंने विशेष रूप से डिस्कस किया। एंड then after उनके महत्व वगैरह बताए, विस्तार बताए। फिर आप लोग अवसादी चट्टानों का मैंने डिस्कस किया, कैसे बनती हैं, क्या है। एंड then after आप लोग थोड़ा सा याद करिए रूपांतरित चट्टानों का बताया, और रूपांतरित चट्टानों में उसके बाद चक्र वगैरह बताए थे, हैं बताए थे मैंने कि कौन-कौन से चक्र कैसे बनते हैं। तो ये चक्र यदि आपको याद रहे तो बहुत अच्छा। और उसके बाद ये चट्टानें फिर से कैसे रिमॉर्फ होती हैं, इन सभी की चर्चा मैंने विशेष रूप से की। इन बातों को आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को आज विराम देना चाहूँगा और फिर हम लोग मिलते हैं और आगे एक दूसरे टॉपिक की चर्चा करेंगे, विशेष रूप से भू आकृतिक बलों की, जो बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं, ठीक है। तो यहीं पर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.